गोड़ मॉर्निंग स्टुडेंट्स लास्ट वीडियो हम रहों ने स्टेड़ी की थी आई उपीसी इंटरनेशनल यूनियन आउफ प्योर एंड एप्लाइड केमेस्ट्री जो की क्लास 10 के साथ साथ आपकी पूरी लाइफ में आरगैनिक केमेस्ट्री के लिए मुस्ट इंप पेट्रोलियूम पेट्रोलियूम जो की पूरी दुनिया के लिए एक बहुत ही जरूरी और गैनिक सबस्टेंस है चाहे वो सॉलिड कंडिशन में हो चाहे वो लिक्विड कंडिशन में हो और चाहे वो गैसेस कंडिशन में हो किसी भी देश के जो अर्थ विवस्था होती है इकोनामिक कंडिशन वो ये पेट्रोलियम डिसाइड करता है इसलिए आपने देखा होगा कि जो ओपेक कंट्रीज हैं वहाँ पर कुछ भी नहीं है बट उनके पास पेट्रोलियम का भंडार है जैसे आपका ओमान है इराग है सौधी अरेबिया है ये सब इनहीं पेट्रोलिय जोस्ता यानि एकोनामिक सिस्टम अब दे कंट्री एंड एज वेल एज हमारी अपनी विवस्ता में कितना महत्रपून अस्थान है तो मन में प्रशन पैदा होता है कि सारी पेट्रोलियम होता क्या है नाम तुम सुनते हैं पेट्रोल डीजल मिट्टी के तेल केरोसीनायल ग करता हूँ उमेद करता हूं कि आप मेरे चैनल को सबसक्राइब कर लिया होगा अगर नहीं सब्सक्राइब किया है तो इसलाइन हैं कि पेट्रोलियम पेट्रोलियम एक ऐसा औरगैनिक सबस्टेंस है हिंदी में कार्बनिक पदार्थ है जो की कार्बन हार्डेन और आक्सियन से मिलकर बना होता है ये हमारे अर्थ की डीप लेयर में यानि बहुत गहरी पर्त में पाया जाता है और इसके उपर एक वोलेटाइल यानि वाश में परिबरतित होने वाली गैस में चेंज होने वाले एक लेयर होती है जिसको आप गैस कहते हो और उस गैस के नीचे लिक्विड कंडिशन में और उसके नीचे सॉलिड कंडिशन में पेटोलियम सबस्टेंस हमें मिलते हैं पेटोलियम जो होता है ये डार कलर का होता है आपने को और ग्रीस को छोड़ करके जो पेट्रोलियम जली आपकी है बाकी ये नॉर्मली आयल जैसे होते हैं और बर्निंग के लिए बहुत सुटेबिल होते हैं बहुत तेजी से आग को पकड़ते हैं तो अगर हम डेफिनेशन के फार्म में देखें तो इट इस डार कलर्ड यानि ये गाढ़े रंग के विसकस विसकस का मतलब विसकॉसिटी का मतलब होता है चिपचिपा हट एंड ऑईली लिक्विड और तेल जैसे चिकना हट भी इन में पाई जाती है जैसे मैंने भी आपको मोबिल का नाम बताया है फांट इन डीप लेयर आफ अर्थ पृत्वी की गह टानों से और ये हमें कहां से मिलते हैं मिनरल से तो इसलिए इनको मिनरल आयल भी कहते हैं जो पेट्रोलियम सबस्टेंस हैं इनका जो सबसे पहला कुआ था वो पैंसिलवेनिया यूएसे में 1859 में एडवीन ड्रेक ने खोजा था तब ये लगा था कि अमेरिका में यानि य नहीं पाए गए और ओपक कंट्री जो आपकी हैं इनको आप यू-ए-ई-ज्टी कहते हैं वहां पर टेल के ख़दान जदा पाए गए तेल के कुए वहां पर जदा पाए गयाए इस्पसली कुएट में अब अगर हम बात करें कि जो दूसरा तेल को पाया गया था वो कहां अब आया गया था और आज हमारे भारत में गोदावरी कावेरी इन सबी नदियों के जो डेल्टाउस होते हैं वहाँ पर साथ में वेस्ट मुंबई यानि पस्चिम मुंबई में और आपके असम में इन सभी जंगों पर भारत में भी तेल्गे कुए हैं और इनसे हम पेट्रो उपतार्त थे पेड, पौधे, जानवर, कभी पुर्थी पर कोई ऐसा प्रलय आया था, कोई ऐसा डिजास्टर आया था, जिससे ये सभी जमीन की परत के नीचे दब गए, और इनके लंबे समय तक high pressure और high temperature यानि उच्छ ताप और उच्छ दाब से decomposition यानि सडने गलने से ये petroleum substance में convert हो गए और जो कि solid, liquid और gas तीनों कंडिशन से पाय जाता है, solid कंडिशन में कोईला पाय जाता है, liquid कंडिशन में gasoline यानि petrol, diesel, kerosene पाय जाता है, gas से कंडिशन में आपको LPG और methane gas भी इसमें से बिलती है, तो यानि अगर आप से कोई पूछे, what is the source of petroleum, तो petroleum को इसलिए हम fossil fuel कहते हैं, most important point है, कि what is fossil fuel, तो fossil fuel यानि जीवास्वे इंधन किसे कहते हैं, तो जीवास्वे इंधन उसे कहते हैं, जो कि जीवों के शरीर के अश्म, यानि भागों से मना हो, mean the oil which is prepared by the human part or living parts is known as fossil fuel, तो चुकि मैंने बतायाने कि धरती पर जो disaster आया जीवास्वे इंधन के नाम से जानते हैं, जो ही conditions में आप से बहुत पुछा जाता है, अब चुकि ये disaster में living beings के धरती के नीचे दब जाने से बने थे, इससे एचीज क्लियर है, कि धरती के भीतर, इनकी जो quantity है, वो बहुत fix है, बहुत सीमित मात्रा में ये पेट्रोलें उ हम इन natural resources यानि प्राकरतिक समपताओं का इस्तेमाल करते जाएंगे, तो एक ऐसा वक्त आएगा, कि धरती से ये petroleum उतपात पुईता से खत्म हो जाएंगे, और तब हमें जो परमपरिक traditional source of energy है, इसके जगा पर किसी वेकल्पिक विवस्था का इंतजाम करना पड़ेगा, इस प्रॉलियम सबस्टेंस का कम से कम इस्तेमाल करिए, जिससे कि आप लंबे समय तक इसका प्रियोग कर सकें, या आपका जिंदीगी में आखरी सांस तक साथ देच सकें, और साथ में ये चुकि हाइडो कारबन से हैं, इनके जलने पर कारबन डायोकसाइड, कारबन मोनो आकस और सही तरीके से सिमित मात्रा में होना चाहिए, अब हम समझते हैं कि इनका chemical composition कैसे होता है, यानि petroleum substance में, chemically कौन-कौन से, constituent particle यानि संगठक होते हैं, अगर हम petroleum substance से constituent की बात करें, कि chemically उसमें क्या-क्या होता है, तो it is complex oily liquid, यानि ये जटिल, तेल होता है, mixture of hydrocarbons, यानि य hydrocarbons का एक mixture होता है, और it has alkane, इसमें alkane होते हैं, जिनका formula मैंने पीछे पढ़ाया था, c, n, h, 2, n, plus, 2, जिनमें carbon के सारे bond single होते हैं, cycloalkane, जिसमें carbon मिल करके आपस में एक chain बना लेता है, aromatic hydrocarbons, जिसमें benzene की ring होती है, यह सब मैं आपको पीछे बता चुका हूँ, and sulfur, उसम petroleum substance होते हैं, इन में basically number of carbons के बढ़ने उगटने के base पर इनका नाम करा हो गया जाता है, क्योंकि चाहे वो LPG gas हो, और चाहे वो charcoal हो, जिससे road बनाई जाती है, सब petroleum substance है, तो हम कैसे define कर लेते हैं, यह petrol है, यह diesel है, यह मिटी का तेल है, तो यह होता है number of carbons के base पर, जैसे, अग PG gas कहलाती है, जिसको आप petroleum gas कहते हो, अगर number of carbon 6 से 7 हैं, तो वो petrol कहलाता है, याद रखेगा, कि petrol में carbon 6 से 7 होते हैं, और इसलिए petrol को हम gasoline भी कहते हैं, याद रखेगा, कोई आसे पोछे gasoline किसका नाम है, तो gasoline petrol का दूसरा नाम है, अगर diesel है, तो उसमें carbon 8 से 10 होंगे, अगर keros carbon की संख्या 10 से 14 के बीच में होगी, अगर mobile है, जिस mobile से चिकनाई दी जाती है, car को, motorcycle को, उसमें carbon होते हैं, 14 से 18, और जो grease होती है, जिस grease को आटे के पेस जैसा होता है, हम लगाते हैं, शटर में, या चैनल में, या गाड़ियों में, या किसी भी mechanics में, तो उसमें carbon होते हैं 19 से 24, और जो charcoal होता है, जिससे सड़क बनाई जाते हैं, जिसको हम charcoal या कोलतार कहते हैं, उसमें carbon होते हैं, 24 से 40, जिस vaseline को, petroleum jelly, vaseline को, आप मूँ पर, चेहरे पर पोतते हो, वो भी petroleum substance है, जो कि याद करिए, vaseline petroleum jelly, यानि वो इस petroleum का ही कचड़ा है, अब हम समझते हैं, कि इस petroleum petroleum को जो सबसे important substance है, जिसको हम घरों में बहुत ज़दा इस्तेमाल करते हैं, अपने खाने को बनाने के लिए, LPG वो क्या होती है, अगर हम LPG की बात करें, तो LPG का नाम ही है, LPG, यानि liquefied petroleum gas, liquefied का मतलब, liquid में convert किया गया, petroleum gas, यानि petrol का एक ऐसा gas, जिसको हमने जबरदस् liquid में convert किया है, हम करते क्या है इसमें, कि हम बहुत हाई pressure पर, यानि बहुत ज़दा pressure दे करके, petroleum gas को एक कम अस्थान पर, छोटे सी जगा पर, ज़्यादा quantity में इकठा कर लेते हैं, तो जब gas के molecules पास पास आ जाएंगे, तो लिक्विड में convert हो जाएंगे, और चुकि यहाँ pressure बहुत जादा है, इसलिए हम इन्हें steel के मोटे मोटे cylinder में भर कर रखते हैं, आपने देखा भी होगा, यह gas का cylinder बहुत मजबूत और बहुत मोटा होता है, ऐसा इसलिए होता है, यह gas को मैंने बहुत pressure पर liquid में convert किया है, तो यह बरतन की दीवार पर बहुत pressure exert करेंगे, ऐसी condition में अगर वो cylinder कमजोर होगा, तो blast हो जाएगा और दख जाएगा जिससे एकसिडेंट हो सकता है, इसलिए gas के cylinder को बहुत मजबूत और मोटा लिया जाता है, यह question आपसे कभी कभी पूछा भी जाता है, कि why should the gaseous cylinder will be very strong and very thick, तो इसका मतलब यही है, अब अगर हम definition के recording देख है, which is the combination of propane and butane, यह propane यानि तीन carbon और butane यानि चार carbon के hydrocarbon का combination होता है, कोई अगर आपसे पूछे कि LPG में कौन सा gas होता है, तो LPG में propane और butane यह दो gases होती है, propane में carbon 3 होते हैं, जिसका formula है C3H8 और butane में carbon 4 होते हैं, जिसका formula होता है C4H10, अब इस petrol LPG की कुछ खासिते होती हैं, पहली खासियत है इसकी, कि it is converted into liquid at high pressure, यानि इसको हम liquid में convert करते हैं, बहुत ही high pressure दे करके, जिस पर हमने अभी discussion किया था, next point है, its calorie value is very high, यानि इसकी जो calorie value है, वो बहुत high होती है, तो अगर आपको ना पताओ calorie value क्या होती है, तो इसका मतल़ समझ लेजगा, किसी भी gas के, एक miligram या एक gram को burn करने पर कितनी energy, कितनी heat produce होती है, इसी को उस fuel की calorie value कहते हैं, और किसी भी fuel की calorie value जितनी जादा होगी, वो उतना अच्छा fuel मना जाता है, तो LPG की calorie value बहुत जादा होती है, यानि ये एक बहुत अच्छा fuel मना जाता है, और इसलिए हम अपने घरों में इस fuel का इस्तेमाल करते हैं, साथ ही ये जलने के बाद धुआ नहीं देता, जिससे की pollution नहीं create होता, और हमारा जो air है, वो शुद्ध बना रहता है, नेक्स पाइंट है, कि it is an ideal fuel, जो properties मने अभी आपको गिनाई है, इन सभी properties के बिहाग पर ये क्या है, ये एक ideal fuel है क्योंकि हम किसी भी ideal fuel से क्या उम्मिद रखते हैं, हम ये उम्मिद रखते हैं कि वो कम जगा ले, तो cylinder कम जगा लेती है, वो टेजी से जलती है, धुआ ना दे, धुआ नहीं देती है, बरतन उकाला ना करे, काला नहीं करती है, ज़ादा आच यानि ज़ादा heat प्रडूस कर जिसको मैंने calorie value कही, तो वो भी करती है, नेक्स पाइंट है, its ignition value is very low, ignition value क्या होती है, जिसको बोलता है, the hand point, ignition value का मतलब ये होता है, कोई भी substance, कम से कम जतने temperature पर आग पकड़ ले, वही उसकी ignition value होती है, तो आपको पता है कि LPG, बहुत ही टेजी से आग पकड़ती है, जरा सी गर्मी मिल जाएगी, तो ये आग पकड़ लेगा, इसका मतलब ये हुआ, कि इसकी ignition value बहुत low है, तो एक तरह से तो अच्छी बात है, कि हमने जरा सी भी गर्मी दिखाई, ये जल जाएगी, लेकिन accident के लिहास से भी खतरनाक है, इसलिए हमें precaution भी adopt करना होगा, next point ह है, कि Ethyl Mercaptain for order, अब अगर मैं उसे आपसे बताऊंगा, तब चौक जाएंगे, कि LPG में एक विशेश गंद होती है, जबकि ये पेट्रोल है, डीजल है, मिट्टी का तेल है, LPG है, ये orderless होते हैं, इनमें कोई गंद नहीं होती, और ये colorless होते हैं, clear, लेकिन हम इनमें, च color डाल देते हैं, जिससे कि हमें फर्ग मिले कि पीला रंग पेट्रोल है, लाल रंग डीजल है, और नीला रंग मिट्टी का तेल है, वैसे ही LPG orderless होती है, इसमें कोई गंद नहीं होती, तो अगर इतनी तेस जलने वाली gas बीना गंद की होगी, तो हादिसे तो commonly हो सकते हैं, तो हमें पता चल जाए, कि कहीं पर LPG gas खुली हुई है, इसलिए हम इस orderless यानि गंद हीन gas में एथिल मरकप्टेन, रिपीट कर रहा हूँ, एथिल मरकप्टेन नाम का हम chemical इसमें मिलाते हैं, जिससे LPG में जो गंद होती है, तीखी सी, वो एथिल मरकप्टेन के करण होती है ये competition में आपसे बहुत पुछा जाता है, कि LPG के जो गंद है, वो किस chemical से है, तो वो एथिल मरकप्टेन के करण होती है, तो ये था LPG के बारे में complete information, अब हम समझते हैं कि octane number क्या होता है, जो बहुत important है, और ज़ादा तरी क्लास्टरल्स में पूछा जाता है, और competitions में भी पूछा जाता है, अगर हम octane number की बात करें, तो जिस तरह से हम सोने की quality को carrot में नापते हैं, हीरे की quality को cent में नापते हैं, वैसे कोई भी petrol कितनी high quality का है, ये उसके octane number से clear हो जाता है, किसी भी petrol का, यानि gasoline का octane number जितना high होगा, वो उतना बेहतरीन petrol माना जाता है, यानि कि octane number is the quality number of petrol, ये petrol की quality को define करता है, अगर मैंने कहा, कि एक petrol का octane number 70 है, और दूसे petrol का octane number 80 है, तो 80 वाला petrol ज्यादा अच्छा है, और 70 वाला petrol कम अच्छा है, इसलिए आपने petrol pump पे देखा होगा, कि वो आप से पूछते हैं, कि साधा petrol डाल दें, या high octane number का, जिसको वो super petrol कहते ह हैं, या power petrol भी कहते हैं, तो power petrol और साधा petrol में फर्ग क्या है, octane number का, which tells about quantity of iso-heptane in any petrol, और ये octane number जो होता है, ये हमें iso-heptane की quantity को बताता है, कि उस petrol में iso-heptane किता है, इस चीज़ को आप ऐसे क्लियर ले समझे, कि जो petrol होता है, ये heptane, यानि साथ कर्बन, और iso-heptane, यानि साथ कर्बन का, अगर iso ढंक से लगा हुआ है, मैंने पीछे के वीडियो में, नर्मल, iso और नियो हाइडो कर्बन आपको बताया है, तो वहाँ पर जाकर आप iso को समझ सकते हैं, तो जो petrol होता है, इसमें साथ कर्बन, अगर एक लाइन में लगे हुए हैं, तो ये normal he quality का है, अगर heptane है, नॉर्मल, यानि सारे कर्बन एक लाइन में लगे हुए हैं, तो वह petrol low quality का होता है, तो जो octane number होता है, ये हमें उस petrol में कितने iso heptane है, हमें उनकी quantity को explain करता है, अगर हम बोलें कि इस petrol का octane number 70 है, तो इसका मतलब ये हुआ, कि इस petrol में 70% iso heptane है, और 30% normal heptane है, अगर हम बोलें कि petrol का octane number 80 है, तो इसका मतलब उसमें 80% iso heptane है, और 20% normal heptane है, अब ये octane number से क्या फर्क पलता है, तो number one, petrol is mixture of heptane and iso heptane, petrol heptan और Iso photographer का mixture होता है, मैंने भी आपको बताया High octane number, यानि किसी petrol का octane number जिता जादा होगा High quality petrol, उसको उतरा High quality का petrol हम मानसे Next homem is equal to high average and engine life अगर किसी भी petrol का octane number जादा है, इसका मतलब ये है कि वो हमें जादा average देगा यानि अगर उसको गाड़ी में डालेंगे तो गाड़ी बहुत दूर तक जाएगी और सहत ही इंजन की लाइफ बहुत अच्छी रहेगी योगि इंजन को अच्छा खाना मिल रहा है यानि अच्छा पेट्रोल मिल रहा है और वाज को हिंदी बोलते हैं अपसफोटन और मेकैनिकल भाषा में मिसिंग करना कई बार आपने देखा होगा कि गाली से फट की आवाज आती है तो फट की आवाज को ही नौकिंग यानि हिंदी में अपसफोटन कहते हैं ऐसा इसलिए होता है कि जब पेटरोल में normal haptane ज़ादा quantity में होता है यानि पेटरोल low octane number का होता है तो बहुत तीजी से जल जाता है जिससे बहुत अचानक heat produce होती है और engine में एक तबाक से आवा जाती है इससे engine की life भी घड़ती है तो जितनी ज़ादा octane number होगा knocking की problem engine में नह मजना होगा कि IEL में और FATS में डिफरेंस क्या होता है तो IEL और FAT दोनों एक यही चीज़ होती है बट जब कभी भी IEL बोलो चाहे FAT बोलो अगर यह लिक्विट कंडिशन में रहेगा तो IEL कहलाएगा अगर solid condition में रहेगा तो fat कहलाएगा otherwise यह है fat ही तो fat यानि अगर liquid condition में है तो oil है अगर वो solid condition में ठोस अवस्था में है तभी वो वसा यानि fat कहलाएगा इसी को हम saturated और unsaturated fats भी बोलते हैं जो भी saturated fat होता है हिंदी में संत्रिप्त वसा होती है वो फोस अवस्था में होती है, सॉलिड होती है, जैसे आपका देशी घी और डल्डा है, जितने भी unsaturated hydrocarbons होते हैं, हिंदी में आसंतिर्प्त वसा होती है, वो liquid condition में होते हैं, जैसे आपके सारे तेल, और हमारे सेहत के लिए unsaturated hydrocarbons, यानि तेल सेहत बंद होते हैं, और जो saturated hydrocarbons होते हैं, वो हमारे हार्ट में cholesterol को produce करते हैं, अगर आप जादा मेहनत करने वाले इनसान हो, यानि फिजिकली ज्यादा active हो, तब तो आप saturated hydrocarbons, यानि घी और डाल्डा को खाईए, अगर आप कम physically active रहते हो, तो आपको डाल्डा और देशी घी नहीं खाना चाहिए, otherwise आपको hard problem हो सकती है, तो अब हम यहाँ पर समझते हैं, कि hydrogenation of oil क्या होता है, तो addition of hydrogen, यानि hydrogen का जुड़ जाना, to an unsaturated oil, यानि किसी भी unsaturated oil में, hydrogen को जुड़ जाने से, वो कहलाता है, hydrogenation of oil, या hardening of oil, क्यों, क्योंकि अगर हम किसी भी oil में, oil कैसा होता है, vegetable oil की बात हो रही है, सुर wind oil है, तो अगर इसमे हम hydrogen gas डाल दें, और nickel यहाँ पर catalyst के farm में, यानि उत्पे रखके farm में होगा, तो वो जो oil था, वो ठोस बदल जाएगा, यानि वो डालना में convert हो जाएगा, इसको आप घी भी कह सकते हो, इसी process को हम, hardening of oil, या hydrogenation of oil कहते हैं, reaction होता है, vegetable oil, यानि कोई भी vegetable oil, plus hydrogen gas, किस के presence में, निकल के presence में, वो किस में convert हो जाएगा, vegetable घी में, यानि वो solid में convert हो जाएगा, और solid में convert हो करके, सरल भाशा में, डालडा बन जाएगा, तो यह है, hydrogenation of oil, जो की exam में, बहुत पुछा जाता है, important है, class 12th के लिए भी, और class 10th के लिए भी, तो उमीद करत हूँ, कि आपको यह petroleum topic completely समझ में, आया होगा, इसमें कोई भी confusion आपको शायद नहीं होनी चाहिए, अगर फिर भी confusion होगी, तो आप comment box में, इसका solution मुझसे ले सकते हैं, या personally contact कर सकते हैं, और आप मुझे यह भी सलाह दिया करिये, कि आपको next video, किस topic पर चाहिए, मैं आपके उस topic पर भी video, especially आपके लिए समय निकाल कर बनाऊंगा, मिलते हैं next video में, इसलिए सनके next content के साथ, जो की है, other organic compounds, जिसमें हम ethanol, butanol, oic acids, इन सभी की study करेंगे, अगर ये video को पसंद आया है, तो please video को like कीजे, channel को subscribe कीजे, जिससे मेरे updates और content आपको मिलते रहें, मिलते हैं next video मे Thank you